हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel free astrology and palm reading में आपका फिर से स्वागत है। आइए आज इस उनचास वर्षीय पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे और इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा, ठीक है। इनकी जो मैं वीडियो करूँगा वो मैं दो पिक से करूँगा, क्योंकि इस पाम से जो रेखाएँ थी वो क्लियर रूप से समझ में आ रही थी और दूसरे पाम पाम से इनके फिंगर के लेंथ वगैरह को देखूँगा, ठीक है। तो इनका जो क्वेश्चन था कि सर जीवन में काफ़ी रुकावटें देखी, ठीक है, काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ा हमें अपने जीवन को व्यतीत करने में, इस उम्र तक पहुँचने में काफ़ी चीज़ हमने देखी। तो क्या आगे के ठीक होने के आसार लग रहे हैं आपको? क्या उम्मीद है कि ठीक हो जाएँगे? और इनकी एज अभी अड़तालीस उनचास के अराउंड है, ठीक है, तो मैं मान के चलूँ, मैं उनचास ही मान लिया, तो देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ देखो कि इनके पाम पे जो चीज़ें हैं और इनका जो सवाल था वो आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी और मैं ठीक ठाक रहूँगा कि नहीं। जब इनसे मेरी कन्वर्सेशन हुई थी तो मैंने इनसे दो चीज़ें पूछी थी। पहले ये कि क्या आपके फैमिली वाले जो आपके अपने हैं वो क्या आपको देखना नहीं चाहते, पहला चीज़। दूसरा, मैंने इनसे एक बीमारी के विषय में बोला था कि हो सकता है मुझे आपके पाम देख से पाम देख के एक बीमारी की इंडिकेशंस लग रही हैं, ठीक है। तो इन्होंने कहीं ना कहीं उस चीज़ के लिए एग्री करा था कि हाँ वो तो है मुझे, तो वो मुझे कहीं ना कहीं डायबिटीज़ का लक्षण लगा। अब देखो, मैं भगवान तो हूँ नहीं कि इंसान का पाम देख के वो बता दूँ, लेकिन मैंने बहुत से डायबिटीज़ पेशेंट के पाम पे ये इंडिकेशंस देखी है, जिस वजह से मैंने इनके विषय में भी ये चीज़ें कही कि मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि कुछ आपको डायबिटीज़ के सिम्टम्स आने चाहिए। तो इन्होंने भी उस चीज़ को एग्री करा, हाँ पिछले दस वर्षों से मैं उस चीज़ से परेशान हूँ, ठीक है। तो वो सिम्टम्स मुझे कहाँ दिखा? देखो, अगर शुक्र की स्थिति किसी के भी पाम पे, अगर शुक्र की स्थिति इतनी दबी हुई हो और शुक्र पे कुछ बहुत सूक्ष्म लाइनें इस अवस्था में इस जगह पर चले, ठीक है, तो इस कंडीशन में कोई गुप्त बीमारी होने की संभावनाएँ जगती है, ठीक है। तो अगर आप दोस्तों मित्रों किन्हीं के पाम पे भी ऐसे कुछ इंडिकेशंस बनी हुई हैं तो आप जाके एक बार ज़रूर अपना चेकअप कराओ। और देखो, ऐसा नहीं है कि प्रॉब्लम किसी को भी प्रॉब्लम हो सकता है, हमें भी हो सकता है, किसी को भी हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। इंसानी शरीर है, कभी भी किसके साथ क्या हो जाए कोई नहीं जानता, ठीक है। और मैं भगवान नहीं हूँ कि आप मुझे अपना पाम भेजोगे मैं आपको सब कुछ बता दूंगा, लेकिन जो मेजर प्रॉब्लम ये है, जो मेजर चीज़ ये होती है कि मैंने अगर दस दस बंदों का पाम देखा तो उसमें अगर आठ नौ में कुछ ऐसे इंडिकेशंस आए और जिस एक कॉमन इंडिकेशंस मुझे नज़र आए, क्योंकि देखो शुक्र गुप्त बीमारी के रोग को कहीं ना कहीं डिनोट करता है, तो अगर कुछ कॉमन इंडिकेशन शुक्र पे नज़र आए तो फिर मैं उनसे वो चीज़ कंफर्म करता हूँ, ठीक है। और वो कहीं ना कहीं वो उसमें मेरी एक्यूरेसी 95% के अराउंड तो है। इसी वजह से मैंने इनसे भी पूछा और कहीं ना कहीं पॉजिटिव आंसर ही आया। तो कोई बात नहीं, आप लोग मित्रों के ये बताने का बस एक ही मेरा तात्पर्य, एक ही मेरा एक जो मोटिव था वो ये था कि आप लोग के भी पाम पे अगर कुछ ऐसे इंडिकेशंस बन रहे हो तो प्लीज़ आप लोग एक बार जाके चेकअप कराओ, क्योंकि देखो कोई भी चीज़ का अगर स्टार्टिंग फेज़ में अगर आप उस चीज़ को जान जाओ तो उसको क्यूरेबल होना बहुत ईजी होता है, ठीक है। अगर वही चीज़ थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाए या फिर थोड़े प्रॉब्लम्स ज़्यादा बढ़ जाएँ तो फिर हो सकता है समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है। और ऐसा कुछ नहीं है, डायबिटीज़ के लिए बहुत इलाज है, ठीक है। आप अगर डेली बेसिस पे काम वाम भी करोगे, वर्क भी करोगे तो वो चीज़ें आपकी क्योरेबल रहेगी। अब ख़त्म तो नहीं होती ना, क्योरेबल रहेगी, लेकिन अब उसके लिए जानना ज़रूरी है। और एक चीज़ और, डायबिटीज़ कोई डिजीज़ नहीं है, कोई फैलने वाला डिजीज़ नहीं है, ठीक है। वो एक डिसऑर्डर है, बॉडी का एक डिसऑर्डर है, जो अब उतना डॉक्टरी तो मैंने पढ़ा नहीं है, लेकिन एक डिसऑर्डर है ये मुझे पता है। तो इसका आप अगर जाके ट्रीटमेंट कराओगे तो बहुत पॉसिबिलिटीज़ हैं कि वो क्यूरेबल होंगे। तो इनके पाम पे भी वो इंडिकेशंस मुझे दिखे, ठीक है। तो मैंने इनसे पूछा और इन्होंने मुझे जवाब दिया। तो अगर आप लोग के किसी के पाम पर भी ऐसे कुछ इंडिकेशंस बन रहे हो तो आप प्लीज़ जाके एक बार चेकअप अपना कराओ। उसके बाद देखो तो इनके पाम पे दूसरी चीज़ मैंने जो इनसे पूछी थी कि फैमिली टेंशन। देखो इनका जुपिटर कितना वीक अवस्था में जा रहा है। अब जुपिटर आप बोलोगे कि कैसे आपने बोल दिया कि इनका जुपिटर वीक है, ठीक ठाक तो मुझे लग रहा है। सुनो, जुपिटर अगर आप ठीक से देखना चाहो ना तो ये जो इनके थर्ड पोर्वे होते हैं, सबसे लास्ट वाला, इसको आप गौर से देखो। अगर ये थोड़ा सा इसके बीच का डिस्टेंस थोड़ा कम आ रहा है तो समझो कि ये जुपिटर में उतना स्ट्रेंथ नहीं है। और जुपिटर मेनली पारिवारिक समस्या, अपनों से मतभेद या फिर अपनों से अनसेटिस्फैक्शन हो सकता है। बहुत से मामलों में तो पिताजी माताजी का भी सुख जातक को नहीं मिलता है। तो जुपिटर वैल्यू मान सम्मान में कमी, इंसान कुछ भी चीज़ करेगा तो इंसान के जीवन में पता चलेगी कि मतलब मैं कुछ कर रहा हूँ, थोड़ा दिन चल भी गया ठीक ठाक, लेकिन फिर वही परेशानी आ गई कि मतलब नहीं हो पाया। उसके इंडिकेशंस और भी दूसरी जगह से आते हैं तो उसके विषय में भी हम चर्चा करेंगे आगे चल के। लेकिन मैंने एक चीज़ इनसे जो पूछी थी उसका मैंने आप लोगों को एक इंडिकेशन दिखाया। अब उसके बाद मैंने इनको एक बात कही, फिर से मैंने उनको एक बात कही जब हमारी कन्वर्सेशन हो रही थी कि मैं आपके विषय में क्या बताऊँ कि आप कितना दिन से परेशानी झेल रहे हो। अगर आपके जीवन में हर एक तीन चार वर्ष में कोई ना कोई परेशानी मुझे दिख रही है तो मैं इस विषय में क्या बता पाऊँगा कि आप एग्जैक्ट में कि, किस किस वर्ष में झेल रहे हो। क्योंकि अगर एक होता है ना कि आपका अवधि, आपके जीवन के जीने की अवधि हो गई चालीस साल, आपने चालीस साल में जीवन को व्यतीत किया, बिताया, तो फिर अगर दो तीन बार आपको परेशानी है या फिर मैक्सिमम पाँच बार आपको परेशानी है तो उस बात को बताया जा सकता है। लेकिन जिस इंसान के जीवन में हर एक चार पाँच वर्षों के अंतराल पर परेशानी आ रही है उसके विषय में आप एज क्या डिनोट करोगे, एक सच्चाई है। तो इनके पाम पे भी ऐसे कुछ इंडिकेशंस मुझे दिखे, तो चिंता के विषय नहीं, आगे इनका जीवन थोड़ा ठीक ठाक भी मुझे दिखा। तो पहले मैं उस चीज़ को क्लियर करूँ कि क्या दिखा। देखो ऐसा है कि इनके जीवन में आप कंटिन्यू फील करोगे कि राहु लाइन का हमेशा इनके पाम पे साथ है। तो ये तो हो गई इनके जीवन रेखा, इसमें कभी कभी छः सात भी आ रहा है, आठ भी आ रहा है, तो एक एवरेज इसमें सात वर्ष का आ रहा है, ठीक है। उसके बाद इनके पाम पे दूसरा चीज़ अगर मैं आपको दिखाऊं तो भाग्य रेखा। भाग्य रेखा में भी समय समय पर परेशानी का सामना इनके लगभग चौबीस वर्ष से करने की अवस्था दिख ही रही है, ठीक है। ये देखो भाग्य रेखा पर भी समय समय पर इनके भाग्य रेखा पर परेशानी मुझे दिख पा रही है समय समय पर, ठीक है। तो ये चीज़ मैं इनको क्या बता पाऊंगा कि आपकी पर्टिकुलरली इसी एज में हुई थी, हर तो हर तीन चार साल या फिर मैक्सिमम पाँच साल के अंतराल पर इनको कष्ट आ ही जाता होगा। तो ये कंटिन्यू इनके जीवन में आप इनके उनचास वर्ष तक बना हुआ ही है, ठीक है, उनचास पचास वर्ष तक बना हुआ है ही।
तो फिर भी मैं इनको एक एज नोट करूँगा जब मैं इनके जीवन रेखा भाग्य रेखा पे आऊँगा, और जब मैंने इनको कहा कि आगे के समय आपके ठीक ठाक करेंगे, वो मैंने यहाँ से कही। देखो इनकी फेट लाइन तो यहाँ पर से नहीं बनी, लेकिन इक्यानवे वर्ष से एक हल्की सी फेट लाइन दिख रही है और सूर्य लाइन का भी थोड़ा सा प्रबलता दिख रही है, ठीक है। अब सूर्य लाइन में भी इनके मिस्टेक डाउट है, वो मैं बताऊंगा आके, ठीक है। फिर देखो, और इनके पाम पे जो इनके पचासवें वर्ष की आयु होगी वो लगभग पचासवें वर्ष में भी यहाँ पर एक तकलीफ आप मुझे दिखी रही है, ठीक है। हल्की सी पचासवें वर्ष के बाद थोड़ी सी एक प्रोग्रेस लाइन थी इनके पाम पे, ठीक है, हल्की सी एक प्रोग्रेस लाइन, ये देखो, ये लगभग इक्यानवे बावनवे वर्ष के अराउंड थी। तो इस समय थोड़ा सा जो अंतराल है थोड़ा ठीक ठाक बीतेगा इनका, ये लगभग इनका एज होगा पचास से लेकर लगभग ये आठ वर्ष की अंठावन, फिर हल्की सी राहुल लाइन ने कट कर दिया। तो चलो मैंने इनका इसको दूर करने के लिए कुछ रेमेडी मैंने इनको दी है। और इनके जीवन पर कुछ केस मुकदमे के भी योग चल रहे थे, मतलब कुछ इनके पर्सनली इनके ऊपर नहीं, कुछ ज़मीन जायदाद का विवाद। तो वो विवाद क्यों हुआ? वो विवाद इनका हुआ इनके मंगल पर जो रेखाएं बन रही हैं, आप देखो ये रेखाएं सबसे पहले इस वजह से ये विवाद हुआ। सेकेंडरी, इनका मंगल आप ठीक से देखोगे तो मीडियम अवस्था में, ठीक है, यहाँ से आपको हल्का सा दबा हुआ फील होगा। और ये मंगल भी इनका जो इनमें काफ़ी ज़्यादा राहु लाइन का प्रवाह है जो जीवन रेखा को काट रही है। तो मंगल की तरफ से राहु लाइन निकल के अगर जीवन रेखा को काटे तो इंसान का इंसान का टेंशन वाला नेचर तो रहता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ क्या रहती है ना कि आपके जीवन को काट दिया तो रुकावटें कहीं से भी आ सकती है, तो रुकावटें दर्शा रहा है। तो अब मेनली मंगल से निकला हुआ है, बहुत सी लाइनें, तो हो सकता है कि ज़मीन जायदाद का विवाद भी इंसान के जीवन पे हो, तो इनके जीवन पे भी वो विवाद चल रहे हैं, ठीक है। लेकिन इनके अब इनका क्वेश्चन था मेरे फेवर में आएंगे कि नहीं। देखो अगर आपकी भाग्य रेखा का पूर्ण साथ होता तो फिर एक बताया जा सकता था, लेकिन मेरे हिसाब से आपके पचासवें वर्ष के बाद थोड़ी सी भाग्य रेखा साथ है, जीवन रेखा में थोड़ा स्मूथनेस है और, और बहुत सी ताकतें होती है, आपका कर्मा भी बहुत मैटर करता है। और मैं एक चीज़ आप लोग को और बताना चाहूँगा, इन्होंने बहुत पूजा पाठ करते हैं और भगवान पे बहुत श्रद्धा रखते हैं। तो मैंने इनको कहा कि अगर इतनी राहु लाइन होने के बाद भी आपने अगर सर्वाइव किया तो कहीं ना कहीं आपके अच्छे कर्म की वजह से, आपके अच्छे नेचर की वजह से, आपने जो लोगों का किया, लोगों के प्रति आपने एक अच्छा स्नेह रखा और भगवान के प्रति एक आस्था रखी, तो आपके लाइफ में भी वो परेशानी का परसेंटेज कम आया। अब मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, आप लोगों ने तो रामदेव बाबा का नाम जरूर सुना होगा, सब लोगों ने सुना है, योग गुरु है हमारे। कितनी अच्छी उनकी व्हील पावर होगी कि वो अपने पैरालिसिस, उनके पूरे उन डॉक्टरों ने उनको कह दिया था कि आप अब उठ नहीं पाओगे, लेकिन उन्होंने उस चीज़ को क्योर कर लिया, इतना क्योर कर लिया कि अभी वो एक आम इंसान, जो एक स्वस्थ इंसान है, जो एक एथलीट है, उनसे भी ज़्यादा एनर्जेटिक है। तो ये कुछ होता है अपना मेहनत और कुछ होता है अपना कर्म, ठीक है। तो आपके लाइफ में कोई भी आपको बीमारी आ जाए, रोग आ जाए, ठीक है, कोई भी प्रकार की, तो एकदम पैनिक नहीं होना है। अगर आप पैनिक हो जाओगे ना तो पता चलेगा वो रोग और बढ़ गया। हमारे बॉडी में, हमारे ह्यूमन बॉडी में प्रतिरोधक क्षमता नाम की एक चीज़ होती है, आपने ज़रूर सुना होगा। तो रोगों से लड़ने की एक क्षमता होती है। और दूसरी चीज़ क्या होती है कि अगर आप ईश्वर पर आस्था रखते हो ना तो वो चीज़ें ठीक होती है। अब कोई चीज़ हो गया है तो वो धीरे धीरे ठीक होता है, वो एक बैग ठीक कोई चीज़ नहीं होता, एकदम से कोई भी चीज़ें ठीक नहीं होती। तो आप थोड़ा पेशेंस रखो और थोड़ा कोशिश करो कि मैं भगवान पर आराधना रखो और थोड़ा फिजिकल एक्टिविटीज़, मतलब फिजिकली भी वर्क करो, तो हो सकता है कि वो बीमारी छूट जाए। क्योंकि इस इस ये बात बताने का मेरा ये संबंध था कि बहुत से लोगों को बहुत प्रॉब्लम होती है, मेरे पास बहुत से पाम आते हैं, तो उन्होंने लोगों ने मुझे कहते हैं कि सर देखो मुझे तो ये प्रॉब्लम हो गई, मैं भी डॉक्टर के पास जा रहा हूँ। तो तुरंत जाना भी समझदारी नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा पेशेंस रख लो, थोड़ा सा अपने से कर लो। हाँ, अगर विशेष परेशानी तो प्लीज़ जाओ, लेकिन अगर कोई परेशानी उस चीज़ से नहीं है तो थोड़ा पेशेंस रख लो। और हाँ, आधा नॉलेज रख के कोई भी चीज़ का, कोई भी चीज़ का आप अगर कोई वीडियोस देख लो, कोई आप अगर कोई आर्टिकल पढ़ लो, आपको तो ये हो गया, आपको वो हो गया, तो उसका टेंशन मत लो। अगर कोई विशेष तकलीफ हो रही है तभी चेकअप कराओ और जाके उसका अच्छे से एग्जामिन कराओ, उसके बाद ही टेंशन लो। तो ये चीज़ बताने का मेरा एक संबंध ये था कि कुछ पाम मेरे पास आते हैं तो उन लोग बहुत बीमारी से ग्रसित रहते हैं, तो मैं डॉक्टरी तो नहीं करके रखी है ना, मैं तो डॉक्टर हूँ नहीं, मैं तो पामिस्ट हूँ। इसलिए मैंने ये सजेशन दिया कि अगर बहुत विशेष है तो लाइफ में प्रॉब्लम्स आते हैं। अगर राहु लाइन आपके जीवन रेखा को कट कर रही है ना, तो कहीं ना कहीं वो प्रॉब्लम फेस करवाते हैं इंसान को, वो मिसअंडरस्टैंड करवाते हैं, मतलब भ्रम में रखते हैं। ऐसा मैंने बहुत से केसेस पे देखा है, बहुत से ऐसे केसेस भी हुए हैं मेरे palm read के संबंध में, संदर्भ में कि मैंने देखा उनको, हाँ, मैंने उनको बताया हल्की सी पेट की प्रॉब्लम भी है और वो बोल रहे हैं मैं पिछले चार साल से परेशान हूँ और मैंने डॉक्टरों से जाके छान मारा और मुझे कुछ भी नहीं निकला। तो वो कुछ निकलेगा भी नहीं, वो भ्रम की स्थिति थी, वो आपको हुई, आपको परेशान किए, बस बस वही उसका काम था राहु रेखा का। तो इनके पाम पे भी जो राहु रेखा मैं देख पा रहा हूँ, तो ये भी कहीं ना कहीं मंगल क्षेत्र से निकली है और जीवन में रुकावटें डालती है, ठीक है। तो रुकावटें ऑब्वियस सी बात है, अगर आप किसी चीज़ में फंसे रहोगे तो वो रुकावट ही है, अपने जीवन के विषय में नहीं सोच पाओगे तो वो रुकावटें ही है। तो इसी वजह से इनके लाइफ पे ज़मीन जायदाद का विवाद भी चल रहा है पैतृक संपत्ति के तरफ से। और एक पैतृक संपत्ति की लाइन जो यहाँ से निकलती है वो हल्की सी निकल रही है, तो मिलने के भी आसार हैं, जग रहे हैं कि वो मिलने के भी चांसेस बन सकते हैं। आप बस प्रयासरत रहो। लेकिन इस जैसी राहु लाइन ने आपके जीवन पे कटा हुआ है, जब तक ये समय नहीं निकल जाए तब तक इसके विषय में कहना थोड़ा सा मुश्किल है। फिर मैं अब इनके पाम के कुछ जो इनका क्वेश्चन था उसका आंसर करूँ। देखो ये इनका सवाल था ये कुछ चीज़ें शुरू करता हूँ, कुछ कुछ दिन ठीक भी चलता है, आगे चल के वो फिर चीज़ें वक्र हो जाती है, नहीं चलती, तो वो मेन प्रॉब्लम इनके सूर्य रेखा का। देखो इनका सूर्य रेखा तो बहुत ही ज़्यादा आप इनके पाम पर फील कर पाओगे। तो ये दर्शाती है कि ऐसे लोग को जो अपॉर्चुनिटी मिलती है ना वो काफ़ी अच्छी मिलती है। वो लोग को अगर नहीं भी कहीं से अपॉर्चुनिटी आ रही है तो वो लोग कहीं से घींच घाच के ले आएंगे, मतलब काम जुगाड़ करने में ऐसे लोग को महारत हासिल होती है एक तरह से समझ लो। लेकिन ये सूर्य रेखा तो इनको काम दे दिया। अब दूसरा चीज़ मैं इनको दिखाऊंगा कि अब वो काम दिया आपको तो चांस मिल गया, अब लक का भी तो साथ होना जरूरी है ना आपके लाइफ पे। तो इनके पाम पे लक का साथ मुझे दिखाई नहीं। लक लाइन है हाथी का दांत दिखाने लायक, मतलब हाथी का दांत तो है लेकिन हमेशा समय समय पर राहु लाइन का कट है, मतलब अड़चने हैं। तो कोई भी काम ये शुरू करते होंगे तो काम इनका बाधित हो जाता होगा चूँकि इनके भाग्य रेखा की वजह से। और सूर्य रेखा बहुत परमानेंट नहीं है इनके पाम पे, बहुत क्लियर नहीं है, तो ये काम तो देती होगी लेकिन इस काम में एक एक्यूरेसी नहीं रहती होगी, ये थोड़ा सा भटकते होंगे। इट मीन्स इनको अपॉर्चुनिटी, इनको दिमाग तो बहुत होगा तो ये थोड़ा सा भटकते होंगे, ये कर लेता हूँ वो कर लेता हूँ, चलो इसमें नहीं करता हूँ ये कर लेता हूँ। थोड़ी सी ऐसी सूर्य रेखा रहने के बाद इंसान के लाइफ में पेशेंस की कमी आती है। तो इस दोनों वजहों से, लक लाइन और भाग्य रेखा के वजहों से इनका काम में अभी तक इनको रुकावट का सामना करना पड़ा इनके पूरे ज़िंदगी में, ठीक है। और आगे के क्या योग रहेंगे, देखो आगे के आपके जो योग मुझे दिख पा रहे हैं आपके पाम के अकॉर्डिंगली, तो एक हल्की सी भाग्य रेखा दिख रही है, लेकिन भाग्य रेखा नहीं है तो चलो राहु लाइन भी तो नहीं है, लेकिन शनि पर कुछ रेखाएँ आपको एक्सटेंड करती हुई नजर आ रही हैं। तो ये रेखाएँ जब बने तो ये फॉर्मेशन पीरियड में हो सकता है ये आगे भी बन जाए और रेखाएँ बदलती है। मैं बार बार आपको कह रहा हूँ, आज के डेट में ही मैं एक वीडियो अपलोड करूँगा, मैं करूँगा फिर बताता हूँ उसके विषय में। तो रेखाएँ बदलती है और रेखाएँ एडिस्ट ऐड भी होती है, ठीक है। तो वो देखो इनके पाम पे मुझे रेखाएँ दिख रही है, तो हो सकता है इनका 50 वर्ष के बाद का आयु मेरे अकॉर्डिंगली ठीक ठाक बीते, ये चांसेस बन सकते हैं, ठीक है। तो चिंता ना करें, जीवन रेखा से भी आपके वो एज मुझे नज़र आ रहे हैं। तो जितना आपने कष्ट झेला और इन्होंने जितना कष्ट झेला उस कष्ट के विषय में बताना बहुत ही मुश्किल है, और उस मुश्किल इस सेंस में है कि इन्होंने जो झेल लिया वो सबकी बस की बात नहीं है, इसलिए इस कष्ट को वहीं पर रहने देते हैं। लेकिन ये समझ लो कि इन्होंने अपने जीवन काल में बहुत से तकलीफ़ों का सामना करना इनको पड़ा होगा। हर एक तीन चार साल, चार पाँच साल अंतराल पर इनको कोई ना कोई तकलीफ़ आई होगी जो इनको परेशान की होगी। अब इनके पाम के जनरल एनालिसिस की तरफ चलते हैं, तो मैं इनका दूसरा पिक लाता हूँ, फिंगर के विषय में मैं थोड़ा बताऊँ, ठीक है। ये रहा इनका दूसरा पिक, आप देख पा रहे हो। तो देखो इनका फिंगर क्या कह रहा है। तो देखो सबसे बड़ी फिंगर की लेंथ काफ़ी अच्छी है, तो ऐसे लोग को हिम्मत नेचर जो होता है, हिम्मती नेचर, वो काफ़ी स्ट्रांग पाया जाता है। अगर आपकी फिंगर की लेंथ बड़ी हो जाए ना, और जिस टाइप की इनकी फिंगर आप देख पा रहे होगे कितनी बड़ी लेंथ है और हल्की सी स्ट्रेंथ भी इस फिंगर में फील हो रही होगी आपको, तो 200% कह दो कि ऐसे जातकों में जो एक स्ट्रेंथ होता है, एक हिम्मत होता है ना, कुछ भी इनको प्रॉब्लम हो जाए तो ऐसे लोग झेल लेते हैं ये इस फिंगर के वजह से। और इनके फिंगर पर काफ़ी खड़ी लाइनें आपको दिख पा रही होगी, जैसा मैंने फिर उस पिक से भी मैं दिखा दूंगा आपको क्लियर रूप से। तो ऐसे लोग कौन बहुत होते हैं, ऐसे लोग बहुत अच्छे नेचर के होते हैं, किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं रहती, अपने काम से काम रखते हैं और अगर दूसरे का मदद कर पाएँ तो वो करने में कभी पीछे नहीं हटते। तो इस वजह से ऐसे लोगों को <clears throat> ठगना ठगाई भी किया जाता है। ऐसे लोग को जो लोग बाग है ना, थोड़ा सा बुड़बक भी बनाते हैं, इनके अच्छाई का फ़ायदा भी उठाते हैं। तो मैं इनको कहूँगा ज़्यादा इंटरेक्ट लोगों से ना करो। हो सकता है कि फैमिली मामले मामले में भी इनको थोड़ा बहुत तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता हो। अब जुपिटर फिंगर इनके बड़ी रह रही तो लीडरशिप क्वालिटी रहती है। जुपिटर की माउंट दबी हुई है लेकिन एनर्जी की फ्लो फिंगर की वजह से काफ़ी अच्छी दिख पा रही है मुझे। तो ये जुपिटर दर्शाता है कि इंसान काफ़ी अच्छा एनर्जेटिक रहेगा और जो जुपिटर की एक लीडरशिप क्वालिटी है ना, तो लोग को हैंडल करना ऐसे लोगों को काफ़ी अच्छे से आएगा। और जुपिटर की हल्की सी बैंड हो रही है तो बैंड होने के बाद तो धार्मिक आस्था जरूर रहती है इंसान के जहन में भगवान के प्रति। फिर देखो सैटर्न, सैटर्न बड़ी मेहनती होंगे, मेहनत मेहनत में तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है, चलने फिरने या मेहनती करने में काफ़ी स्ट्रांग होंगे। फिर देखो सूर्य, सूर्य भी आपको बड़ी प्रतीत होगी, तो सूर्य क्या दर्शाता है? सूर्य हिम्मत को दर्शाता है, एक आपके कॉन्फिडेंस को दर्शाता है। तो एक कॉन्फिडेंस रहेगा, कितना भी खराब समय में आ जाए थोड़ा सा तकलीफ होगा, कुछ समय तक थोड़ा डिप्रेशन में जा सकते हैं, लेकिन फिर दूसरे तीसरे दिन उभर जाएंगे और उसको झेल लेंगे, उस परेशानी जो भी इनके जीवन में परेशानी आएगी। फिर देखो तो इनका बुध, तो बुध फिंगर काफ़ी अच्छा है, तो कम्युनिकेशन इसके लोगों को अपनी बातों समझाने में काफ़ी अच्छे इन लोग वक्ता हो सकते हैं अगर ये लोग किसी से बातचीत करें। बुद्ध क्या दर्शाता है? बुद्धि को दर्शाता है, तो बुद्धि विवेक अच्छी होती है ऐसे जातकों की। अब इनके लाइफ में इतनी बड़ी बड़ी प्रॉब्लम आई, तो बुद्धि थी, विवेक था, तब तो इसको झेल लेने, तो क्या पॉसिबिलिटीज़ थी झेलने की? कभी नहीं। अब इनका दूसरा पिक लाता हूँ, पहले इनका थंब देख लो आप। तो इनका थंब काफ़ी स्ट्रांग है, बैंड हल्की सी बैंड हो रही लेकिन पूर्ण बैंड नहीं, तो ऐसे लोग झुक नहीं सकते। इच्छा प्लस तर्क शक्ति दोनों इनके पाम में कूट कूट के भरी हुई है और कुछ डिज़ायर्स की लाइनें भी हैं। इतना तकलीफ होने के बाद भी इंसान अपने डिज़ायर्स को नहीं छोड़ता, इंसान अपने डिज़ायर्स को पकड़ के रखता है, जो इनका एक शौक अरमान होता है उसको ऐसे लोग पकड़ के रखते हैं और उसी के बलबूते पर आज इन्होंने इतना कष्ट आने के बाद भी एक काम शुरू किया, तब लगातार काम शुरू करते रहे, तकलीफ़ें आई, नाकामयाबी मिली, फिर भी इन्होंने उसको कभी छोड़ा नहीं। तो वो इनके बस थंब की वजह से इनका थंब काफ़ी अच्छा कुछ दर्शा रहा है कि ऐसे इंसान के जीवन में व्हील पावर काफ़ी अच्छी है। लेकिन थंब का ये पोर्शन अगर मांसल नहीं हो ना, तो ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि इंसान अपने सम्मान की रक्षा करने में हमेशा असमर्थ रहता है। तो ऐसे लोगों की सम्मान को ठेस हमेशा पहुंचता है। अब इनका आप दूसरा पिक देख लो, ठीक है। इनके ग्रहों के विषय में मैं इस पिक से बताऊंगा क्योंकि ये पिक थोड़ा ज़्यादा क्लियर मुझे लग रहा है। देखो सबसे पहले जुपिटर, तो जुपिटर जैसा मैंने बताया मीडियम अवस्था में, मीडियम से थोड़ा सा लो जा रहा है, तो फैमिली टेंशन रहते हैं किसी न किसी प्रकार की। हल्की सी गुरु वलय बन रही तो हल्की फुल्की धार्मिक आस्था रहेगी, लेकिन जुपिटर के माउंट में उतनी स्ट्रेंथ नहीं है, तो इसका मैं उपाय इनको बता दिया हूँ, इनको काफ़ी फ़ायदा रखेगा। फिर देखो तो शनि, शनि यहाँ से दबा हुआ है तो मेहनती रहेगा, लेकिन यहाँ से उभार है तो थोड़ी बहुत वेट गेन कर सकते हैं, ये भारी शरीर इनका हो सकता है। लेकिन ये अपनी मेहनत का, अगर ये मेहनत करें, तो अगर इनके पाम पे ये रुकावटें नहीं रहती तो इनको इनके मेहनत का 60 से 70% फल जरूर मिलता। अब पामिस्ट्री एक चीज़ से नहीं होती तो सब चीज़ें देखनी पड़ती है मेरे भाई, तो इसी वजह से इनको थोड़ा सा मेहनत का कम फल मिलेगा। लेकिन शनि अच्छा है तो लोहे से जुड़ा संबंधित काम करे या फिर कोई बिजनेस करे, जैसे जैसे होता है ना कि लोहे लक्कड़ का कोई काम या फिर कोई फैक्ट्रीज वगैरह, तो इनको थोड़ा सा उन्नति के योग बनते हैं। ये मैंने बताया ऐसा शनि की वजह से, लेकिन इतनी रुकावटें वो करने में थोड़ा परेशानी आएगी इनको।
फिर देखो विद्या रेखा, इसको लाइन ऑफ एजुकेशन भी कहते हैं। तो इन लोग, अगर इन लोग नहीं भी पढ़े लिखे होते तो ऐसे लोगों की बेसिक नॉलेज अच्छी होती है, लेकिन ये रेखा शिक्षा ग्रहण करने की एक स्थिति दर्शाती है। तो ऐसे लोग अगर नहीं भी पढ़े लिखे तो शिक्षा ग्रहण अच्छे तरीके से कर पाते हैं और ऐसे लोगों का बेसिक नॉलेज जो होता है वो काफ़ी अच्छा पाया जाता है। मतलब अब ये चीज़ सपोर्ट कर रही है तो साथ साथ इनके फेट लाइन और जीवन रेखा का भी सपोर्ट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट, क्योंकि मुख्य लाइन यही तीन को मानता हूँ मैं। अगर इस तीनों पर कोई ना कोई दबाव आ जाए तो समझो इंसान के जीवन को जीने में काफ़ी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है। फिर देखो सूर्य, सूर्य रेखा जैसा मैंने बताया एक पैतृक संपत्ति की तरफ से आ रहे तो उतनी पूर्ण नहीं है, तो इसलिए ये अभी तक केस लड़ भी रहे हैं और हो सकता है कि इनके फेवर में डिसीजन जा सकता है। अब देखो मैं इसलिए इस चीज़ को श्योरिटी के साथ नहीं बता सकता। अब लोग पूछते हैं कि आप क्यों नहीं बताया, मैं आपके पास क्यों आया। देखो ये सार्वजनिक चीज़ है। अब आपके पास जो केस लड़ रहा है, अब ऑब्वियस सी बात है आपने किसी पर केस किया तो वो भी तो आपके विपक्ष में आपका केस मुकदमा लड़ रहा है। तो अगर उसका भाग्य अच्छा हुआ, अगर उसकी स्थितियाँ अच्छी हुई पाम पर, अगर उसके समय अच्छे हुए जीवन काल में, तो आप ही बताओ कि कौन पहले केस जीतेगा, वही जीतेगा। इसीलिए इस चीज़ को पूर्णतः बता पाना थोड़ा मुश्किल है। अब मैं झूठ बोल के कोई क्या कोई काम क्या भला हो जाएगा मेरा झूठ बोलने से आप लोगों का। अगर मैं मुझे कुछ नॉलेज है तो मैं सही चीज़ें क्यों ना बताऊँ आपको, एक लॉजिकल चीज़ें क्यों ना बताऊँ जिससे आपको भी समझने में किसी प्रकार की परेशानी नहीं हो। बेकार में आपको क्यों उम्मीद में रखूँ जिस उम्मीद का कोई मतलब नहीं बनता। आजकल मैं देखता हूँ काफ़ी पामिस्ट यूट्यूब पे आ गए हैं जो कि काफ़ी उम्मीद दे देते हैं जातकों को, और झूठ फूस की बातें बता के भी आप ये बन जाओगे, आप वो बन जाओगे, आपके जीवन में ये आ जाएगी। तो ये चीज़ बता पाना थोड़ा मुश्किल है। <coughs> पर्सनली मैं जानता हूँ कि मैं आगे क्या करूँगा, नहीं, ये संभावनाएँ जताई जा सकती है कि हाँ आपके पाम पे कुछ अच्छे पॉजिटिव इंडिकेशंस बन रहे हैं तो मूलतः चांसेस है कि आप अच्छा करो, ये एक सच होता है, ठीक है। और देखो सच का राह थोड़ा सा तकलीफ भरा होता है, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है, लेकिन फिर उसकी जो रॉयल्टी होती है ना वो झूठ की राह में आपको कभी नहीं मिलेगी। इसलिए मैं आपसे एक स्पेशल रिक्वेस्ट करूँगा कि फालतू की बातें कहीं भी कोई भी बता रहा है तो ना सुने, एक कोई लॉजिकल बातें हों तो उसी को थोड़ा ध्यान रखें और उसी को सुनने की कोशिश करें। फिर देखो तो इनका सूर्य रेखा, तो सूर्य रेखा इनकी बन रही है तो ये कहीं ना कहीं दर्शाती है, जैसा मैंने पहले अर्लियर बताया कि ऐसे लोग को अपॉर्चुनिटी की कोई कमी नहीं रहती, अपॉर्चुनिटी इनके जीवन में अच्छी खासी देखने को मिलती है। और कहीं ना कहीं ऐसे लोग थोड़ा सा अनकंसंट्रेट भी होते हैं। एक से ज़्यादा अगर इंसान को अपॉर्चुनिटी मिल जाए या फिर बढ़ जाए, अगर इनका फील्ड लाइन जीवन रेखा साथ नहीं है, थोड़ा अनसक्सेस आ जाए, तो हो सकता है कि इंसान थोड़ा सा <coughs> अनकंसंट्रेट हो जाए। क्योंकि इसका रीज़न सबसे मुख्य क्या है ना कि आप कोई काम शुरू किया, आपको उसमें सक्सेस नहीं मिला और साथ ही आपके कोई दूसरे काम की अपॉर्चुनिटी रख गई, तो आप उस काम को छोड़कर दूसरे काम में लग गए, तो ये कहीं ना कहीं दिक्कत वाली बात है ना। तो भाग्य रेखा का साथ होना ज़रूरी है। किस पाम पे सूर्य रेखा अच्छी मानी जाएगी? अगर दो तीन सूर्य रेखा बने, आपकी भाग्य रेखा में कहीं कोई रुकावट नहीं है, तो उस पाम पे सूर्य रेखा बहुत अच्छी मानी जाएगी मेरे अकॉर्डिंगली, क्योंकि वो आपको अपॉर्चुनिटी देती रहेगी, आपको सक्सेस मिलते रहेगा।
फिर देखो तो इनके पाम पे बुध रेखा, तो बुध रेखा दो तीन आपको फील हो रही होगी बनी है, तो एक कम्युनिकेशन अच्छी दर्शाती है और मनी मैनेज कर लेंगे, ऐसे जातक मनी मैनेजमेंट में अच्छे होते हैं। बुध माउंट मीडियम अवस्था में, बुध फिंगर काफ़ी अच्छी है, तो कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी अच्छा लाभ अच्छा होता है, लापरवाही नहीं रहती, ऐसे लोग लापरवाह नहीं हो सकते। <clears throat> फिर देखो तो मंगल, तो इनका मंगल पे एक जो मैंने बताया कि हल्की फुल्की कानूनी लफड़े की योग थी, और दूसरा मैंने अर्लियर बताया कि और क्यों किस वजह से हुआ, तो दोनों मंगल इनके पाम पे काफ़ी स्ट्रांग मुझे दिख पा रहा है। तो ये दोनों मंगल कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट कर रही है कि थोड़ी बहुत एनर्जी रहेगी, लेकिन एक मीडियम अवस्था में। <clears throat> ये मंगल मैं स्ट्रांग नहीं मानूंगा, ये मंगल मैं मीडियम मानूंगा, थोड़ी बहुत एनर्जी की कभी कभार कमी रह सकती है, लेकिन मीडियम भी है तो <clears throat> उतनी कोई विशेष कमी नहीं दिखेगी। फिर देखो तो इनके पाम पे इनका चंद्रमा, तो चंद्रमा इनका थोड़ा सा दबा हुआ फील होगा, तो ये थोड़ा बहुत डिप्रेसिंग नेचर इंडिकेट करता है, लेकिन यात्राएं रहती है तो भागा दौड़ी इनके लाइफ पे हमेशा देखने को मिलेगी। फिर एक प्रबल रेखाएं चंद्रमा से बन रही है जो इनके भाग्य रेखा से अटैच्ड है, तो हो सकता है एक बार विदेश का भ्रमण इनको ये रेखाएं जरूर करवाएं इनके जीवन काल में, ठीक है। फिर देखो तो इनके शुक्र, शुक्र इनका जैसा मैंने पहले बताया हल्का सा दबा हुआ है, फैमिली टेंशन काफ़ी ज़्यादा रिप्रेजेंट कर रही हैं। ये खड़ी लाइनें शुक्र पे बहुत अच्छी नहीं मानी जाती, ठीक है। और यहाँ से भी कुछ खड़ी लाइनें हों तो ये थोड़ा बहुत तकलीफ देती है। अब खड़ी लाइनें कहाँ अच्छी होगी, शुक्र का माउंट एकदम प्रबल हो और ऐसी कुछ लाइनें बनी तो ये अच्छी लाइनें मानी जाती है। फिर देखो तो इनके पाम पर ये, तो ये हल्का सा आपको फील होगा, यहाँ पर कुछ लग्जरी की लाइनें बनी है तो लाख कष्ट होने के बाद लग्जरी का सुख मिलने के प्रबल चांसेस हैं। फिर मंगल, तो मंगल जैसा मैंने बताया मीडियम में कुछ रेखाएं हैं जो टेंशन के नेचर इंडिकेट करती है, और एक हल्की फुल्की मंगल रेखा का इनको सपोर्ट है हल्की सी, तो इसका मैं बात नहीं करूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा सपोर्ट नहीं है, तो जीवन में तकलीफ हो तो ज़रूर आई होगी इनकी। फिर देखो इनके जीवन रेखा, जीवन रेखा तो काफ़ी बली है, काफ़ी स्ट्रांग है, तो जीवन रेखा की आयु इनके 75 ईयर प्लस आ रही है, लेकिन जीवन रेखा पर कुछ राहु लाइनें काफ़ी समय समय पर इनके कटी हुई है, तो ये जीवन रेखा में समय समय पर अड़चनें दर्शा रही हैं। क्यों अब ये मैं अड़चने का इंडिकेट करूँ तो 22 वर्ष, ये लगभग इनकी 25 वर्ष, फिर लगभग इनके 28 वर्ष, नहीं लगभग तीस, तीस वर्ष की आयु में, फिर लगभग इनकी हल्की सी एक काटी लगभग इकतीस, तीस इकतीस वर्ष की आयु में, फिर ये लगभग छः साल का अड़तीस वर्ष की आयु में, फिर लगभग ये आपका हो गया छः चौवालीस वर्ष की आयु में, फिर ये लगभग मतलब इनकी जीवन रेखा ये छियालीस वर्ष, फिर ये लगभग आ रही है लगभग इनकी इक्यानवे बानवे वर्ष में, तो ये लगभग इनको काटी हुई है। तो इसके विषय में इंडिकेशंस करना भी थोड़ा बेकार है, बस इतना कह दो कि तीन चार पाँच वर्ष में इनको तकलीफों का सामना करना पड़ रहा होगा, क्योंकि अब ज़्यादा चीज़ बताओगे तो लोग टेंशन में आ जाएंगे। हाँ, लेकिन जीवन रेखा में ये पचास वर्ष के बाद एक प्रोग्रेस लाइन भी आपको दिख पा रही होगी, मैं तो भली भांति देख पा रहा हूँ। ये देखो एक और दो, दो प्रोग्रेस लाइन है, तो ये इनको पचास से लगभग इनके साठ वर्ष की आयु तक में काफ़ी सक्सेस इंडिकेट कर रहा है इनके लाइफ में, ठीक है। और आगे का जीवन रेखा भी अच्छा है और एक लूप बना हो तो यात्राएं बनी रहेंगी इनके जीवन काल में।
फिर देखो तो माइंड रेखा, तो माइंड रेखा और हार्ट लाइन काफ़ी बैलेंसिंग है, लेकिन हार्ट लाइन जुपिटर पर गई है तो जुपिटर पर जाने के बाद इंसान रूटीन का फॉलो करने वाला था, प्यार से प्यार, अपने फैमिली से प्यार करने वाला था, हल्की से एक ब्रांच जुपिटर पर गई, एक तो सैटर्न पे ही रह गई है, ठीक है। आप देखो तो, तो ये जब एक सैटर्न पर रह जाए और एक जुपिटर पर चली जाए, तो जुपिटर पर जाने, सैटर्न पर जाने वाला इंसान कभी कभार रूड हो सकता है, ये परेशानी रहती है। हार्ट लाइन थोड़ा सा रूडनेस, क्यों सेंटर सैटर्न थोड़ा सा कठोर ग्रह है तो थोड़ा रूडनेस आ सकती है। जुपिटर पर जाने में क्यों बोला जाता है कि थोड़ा इंसान का नेचर फैमिली से प्यार करने वाला, क्योंकि वो थोड़ा मुलायम रहता है, वो हमेशा लोग के प्रति अच्छा ही सोचते हैं। तो सैटर्न पर एक ब्रांच जुपिटर पर गई, एक सैटर्न तक रह गई, तो हल्की फुल्की इनकी जो नेचर्स होगी वो तो कभी कभी भावुक भी होगी, कभी कभी रूडनेस भी आ सकते हैं। लेकिन इनके पाम पे कुछ बहुत सी लाइनें आपको दिख रही होगी, ये इमोशनल नेचर इनको इंडिकेट कर रहा है इनका हार्ट लाइन से। लेकिन बैलेंसिंग डिस्टेंस अच्छा निकल रहा है तो इंसान को लाख तकलीफें आए, इंसान इस अपनी समस्याओं को सम-, झेलने में काफ़ी कैपेबल होता है। फिर देखो तो इनके पाम पे माइंड रेखा पर भी काफ़ी दबाव आपको कंटिन्यू पैंतीस वर्ष से दिख ही रहा है, मुझे आगे भी था, इनके लगभग तीस वर्ष की आयु में भी था। फिर इसके बाद इनके माइंड रेखा में पचास वर्ष के बाद थोड़ी सा ठीक ठाक स्थिति दिख रही है मुझे, तो देखो पचास वर्ष का स्थितियाँ ठीक होंगी। एक हल्की सी मनी ट्रायंगल है, तो इस मनी ट्रायंगल के विषय में हल्की सी है तो ज़्यादा विचार नहीं करता मैं, क्योंकि ये प्रबल नहीं है, इस प्रबलता नहीं है। प्रबलता कब होगी, जब सीधे कोई चले यहाँ से आ जाए, तो ये हल्की फुल्की बनी है तो इसके बारे में विचार करना भी थोड़ा सा मुश्किल है। एक हल्की सी यहाँ बन गई, ये कहीं ना कहीं प्रोग्रेस रेखा का भी काम करेगी जब इस पीरियड में आएंगे। लेकिन ये अगर एक्सटेंड कर जाए तो ये बुध रेखा काफ़ी प्रबल बन जाती है, लेकिन ये बनी नहीं तो इसके विषय में चर्चा नहीं करेंगे। अब टूटी फूटी मनी ट्रायंगल हो तो ये कहीं ना कहीं दर्शाती है कि इंसान पैसा जमा करने में असमर्थ रहता है, ठीक है। और ये जैसे ये स्वास्थ्य रेखा थोड़ी बहुत स्वास्थ्य भी प्रभावित रखता है। अब कुछ हल्की फुल्की प्रॉपर्टी के योग आ रही थी, लेकिन ये भी कोई प्रबल अवस्था में नहीं है, तो इसके विषय में चर्चा नहीं करेंगे। हाँ, एक प्रॉपर्टी, एक इन्वेस्टमेंट का योग था इस पीरियड में, लगभग इनके चौवालीस पैंतालीस वर्ष के बाद थोड़ा बहुत इन्वेस्ट कर सकते हैं अपने पचास वर्ष तक, तो ये एक अच्छी इंडिकेशंस थी। बाद बाकी वैसे कोई फिलहाल इंडिकेशंस नहीं दिख रहे हैं। तो इनका जो मेजर क्वेश्चन था वो थी कि आगे की स्थिति। देखो पचास वर्ष की स्थितियाँ ठीक है, थोड़ा पेशेंस रख लीजिए और जो उपाय बताएं वो आप करो। उसके बाद आप, आपने जो प्रॉब्लम सहा अपने जीवन में, तो आपको सल्यूट करने का मन करता है, क्योंकि देखो बहुत सी प्रॉब्लम आपने सहा, लेकिन अभी तक आप स्टेबल हो तो भगवान की आराधना ऐसे ही करते रहो। I hope हमने आपके क्वेश्चन का आंसर किया हो। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें और प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर करें और लोगों को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।